दुर्गु जिले के जामुल में दुरुगा मंदीर के पास बड़ा हाथसा हो गया यहां एक यूवक चपेट में आ गया जिससे मौके पर ही मौत हो गई घटना के बाद आकरोशित लोगोंने चक्का जाम कर दिया सूजना के बाद मौकी पर पहुँची जामूल पुलिस ने लोगों को समझाईश दी बताय जा रहा है कि आकरोशित लोग 50 लाख रुपे महावजी की मांग कर रहे है साथी परिवार के आशित को सरकारी नौकी देने की भी मांग की जा रही है फिलहाल पुलिस ने चक्का जाम कर रहे है प्रदर्शन कारियों को हलका बल प्रयोग कर चक्का जाम को खाली कराया और आवाज जाही शुरू करवाई दरसल खेदा निवासी मनिश उर्फराजा टंडन का सुबह बाल कटाने के लिए एक्टिवा से जामूल में रोडिस्तित सेलून के लिए निकला था इस दोरान तेज रफतार हाईवा क्रमांग CG07BG2282 ने उसे अपनी चपेट में ले रिया हासे में मनिश की मौके पर ही मौत हो गई इधर घटना के बाद हाईवा छोड़कर चालक फरार भी हो गया घटना के बाद मौके पर लोगों की भीर जमा हुई लोगों ने यहां चक्का जाम कर प्रदर्शन किया हासे के सुचना के बाद मौके पर पहुँची जामूल पुलीस की टीम ने मूर्चा संभाला फिलहाल मौके पर परिजन्व स्थानी लोगों की काफी भी लगी हुई है लोगों का कहना है कि यहां अक्सर हाथ से हो रहे हैं और यहां से गुजरने वाले भारी वाहान काफी रफ्तार में होते हैं मृतक मनीश के संबन्द में ऐसा बताया जा रहा है कि वो अपनी माता पिता का एकलावता लड़का था वही हाथ से के बाद मृतक के पिता राम नात टंडन का कहना है कि पचास लाख रुपे मों आउजा और बेसपी में नौकरी चाहिए और पालत पोशन करने वाला वह अकेला लड़का था साथी कहा कि मेरी परवरिश कौन करेगा इसलिए मुझे बेसपी में नौकरी दिलाई जाए पचास लाख रुपिया चाहिए नगात चाहिए मेरे परवरिश का कहना है कि जामूल में एक रोड एक्सिदेंट में यूवक मनीश की मौत हो गई उसके बाद ग्रामेणों के द्वारा रोड जाम कर दिया गया ग्रामीना परिजन मौजे की मां कर रहे हैं शासनिस्तर पर बात की जा रही है बहरार मामला जाज का विशय बना हुआ है क्रेंडे सीन न्यूस के लिए हर्श सुनी के साथ शाहिन खान की रिपोर्ट